हालो टीचर्स, मेरा नाम है राहुल और आपका Classplus के YouTube चैनल में स्वागत है Online Education Market का साइज अब होने वाला है 24 लाग करोड इसलिए Classplus help करेगा Teachers, Educators और Content Creators की grow करने में कुछ मज़िदार वीडियो के साथ तो अगर आपका भी है अपने Online Teaching Business को बढ़ाने का Mission तो हमारे पास है आपकी हर Problem का Solution आप जब बनिए Student और मैं बनता हूँ Teacher और आपको सिखाता हूँ कि आप अपना Online Teaching Business का सफर आसान कैसे बनाएं वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और हाँ Bell आइकन को ज़रूर दबाईएगा ताकि फ्यूचर में आने वारी notification आप तक बहुँच जाए वीडियो काफी detailed होने वाली है इसलिए बिना skip करें से end तक देखिएगा कहीं आप कोई important part मिस ना कर दें तो आज हम बात करेंगे different apps के बारे में जो आपको online पढ़ाने में help करेंगी सबसे पहला सवाल आता है कि आखिर हमें इन apps की ज़रूरत क्यूं है इसका जवाब मैं आपको देता हूँ चाहे कोई photo हो या video ये apps आपके content को attractive बनाने में बहुत help करता है अगर आपका content attractive होगा तो student का engagement ज़ादा बढ़ेगा और आपके content की quality भी बढ़ जाएगी इसके साथ ही साथ आपका सारा का सारा काम आसान हो जाएगा और सब कुछ organized way में चलेगा अब बात करते हैं अपने सबसे पहले app के बारे में जो की है Canva ये एक free graphic design platform है जिसके उपर आप बढ़ी आसानी से posters, business card, lesson plans और भी बहुत कुछ बना सकते हैं इसको हम photoshop का basic version भी कह सकते हैं क्योंकि इसके अंदर आप pictures upload करके edit कर सकते हैं Canva के अंदर आपको 50,000 से जादा design देखने को मिल जाएगे जो की बहुत बढ़िया बात है अगर आप YouTube video create करते हैं तो आपको YouTube videos की thumbnails भी बड़ी आसानी से इसके अंदर बनाने को मिल जाएगे अगर आप graphic designing में नए हैं तो आपको चिंता करने की बिल्कुल जरुत नहीं है क्योंकि इसके अंदर आपको free video tutorials भी मिलते हैं वैसे तो Canva free है लेकिन अगर हम इसके price की बात करें तो आपको इसका एक pro version भी मिलता है जो की है Canva pro उसके अंदर price है 4000 रुपीज अन्वली and monthly 500 रुपीज अप्टू 5 पीपल अब बात करते हैं अपने अगले app की जो की है Evernote ये एक काफी impressive organizational app है इसकी बात करें लेसन प्लानिंग में classroom management में minutes of meeting note करने में या फिर instruction note करने में भी teachers इसको research work के लिए भी यूज करते हैं इनके key features की बात करूँ तो इसके अंदर आप checklist create कर सकते हैं आप इसको as a web clipper भी यूज कर सकते हैं diagrams के उपर आप notes भी लिख सकते हैं और आपके devices में जितने भी notes हैं आप एक साथ sync कर सकते हैं इसके अंदर आप reminders भी set कर सकते हैं इसके अगर मैं subscription की बात करूँ तो आपको दो तरह के मिलते हैं पहला है personal और दूसरा है professional personal subscription आपको पढ़ेगा 249 rupees per month का लेकिन आप इसका annual plan लेते हैं तो वो आपको सिर्फ 166 rupees per month पढ़ जाएगा वहीं अगर मैं professional की बात करूँ तो ये आपको पढ़ेगा 390 rupees per month और अगर आप इसका annual plan लेते हैं तो ये आपको पढ़ जाएगा 266 rupees per month अब बात करते हैं अपने अगले आपके बारे में जो की है Trello Trello काफी famous tool है जिससे आप अपनी work activities को manage कर सकते हैं इसके साथ ही साथ आप अपने work progress को भी visualize कर सकते हैं Trello के अंदर आप list के साथ board बना सकते हैं और फिर card add कर सकते हैं इसमें आप card को name भी दे सकते हैं आप fellow teachers को board में add कर सकते हैं आप इसके अंदर fellow teachers और students के साथ मिलकर brainstorming कर सकते हैं और lessons create कर सकते हैं अब इसके कुछ main features की बात करूँ तो इसमें आप card create and drag कर सकते हैं अपने project के हिसाब से आपको Trello के digital board पर notes add करने का भी option मिल जाता है आपको इसके अंदर cards की notification भी मिलती रहती है अब मैं अगर इसके price की बात करूँ वैसे तो आप इसे free में use कर सकते हैं लेकिन इसके तीन तरह के plans होते हैं सबसे पहला है standard plan जिसके अंदर आपको monthly charge होता है $6 और अगर आप इसका annual plan लेते हैं तो आपको पढ़ जाता है around $5 then आता है इसका premium plan जो की है per month $12.50 का और अगर आप इसका annual plan लेते हैं तो वो आपको पढ़ता है $10 का अब आता है इसका enterprise plan जिसके अंदर आपको monthly पई करने का option नहीं मिलता है इसका सिर्फ annual plan है जो की है $17.50 per annum अब आप अपने हिसाब से इन dollars को रुपीज में convert करके देख सकते हैं ताकि आपको एक price का idea लग जाए अब बात करते हैं अपने अगले आपकी जो की है kind master kind master एक video editing software है जो की बना है android and ios devices के लिए अब इसके अंदर आप real time video record कर सकते हैं और edit भी कर सकते हैं इसके अंदर और भी कई सारे benefits हैं जो मैं बताता हूँ सबसे पहला ये काफी easy and flexible adjustment tools के साथ आता है then इसके अंदर आप video edit करते समय multi layers पर भी काम कर सकते हैं इसके अंदर आप video edit करके direct social media पर post कर सकते हैं जो की बहुत बहतरीन चीज है ये काफी जादा user friendly है इसलिए आपको video edit करते समय कोई दिक्कत नहीं आएगी इसके interface की बात करें तो काफी जादा सुन्दर interface देखने को मिल जाता है features तो बहतरीन है ही साथ ही साथ इसकी performance बहुत smooth है अब इसकी price की बात करें तो वैसे आप इसे free में use कर सकते हैं लेकिन इसका monthly और annually subscription भी आता है monthly है 250 रुपीज and annually है 3000 रुपीज अब बात करते हैं अपने अगले आपके बारे में जो की है Mentimeter ये एक online polling tool है जो की lectures, presentations और record session में attractive elements आड़ करता है आप इससे attractive quizzes बना सकते हैं अपने students को आसानी से पढ़ा सकते हैं उनकी knowledge test कर सकते हैं और अपनी teaching के अंदर fun element भी आड़ कर सकते हैं इससे आपको आपकी target audience के sentiments को समझने का भी मौका मिलता है ये आपकी presentation को professional, dynamic और engaging बनाता है इसके कुछ और benefits भी हैं जैसे कि इससे आप presentation के creation को simplify कर सकते हैं real time data collect करने में help करता है इससे आप informative और fun quizzes भी बना सकते हैं और साथी साथ आप इसके अंदर live polling भी कर सकते हैं अब बात करते हैं इसके price की जैसे तो आप इससे free में use कर सकते हैं लेकिन इसके तीन तरह के plans आते हैं पहला है basic जो की है $10 per month दूसरा है pro जो की है $25 per month और तीसरा है enterprise इसके अंदर आपको feature के हिसाब से पैसे देने पड़ते हैं अब आप dollar को rubies के अंदर convert करके देख लिएगा तो आज की glass में इतना ही उम्मीद करता हूँ आपको आज की glass पसंद आई होगी आपको समझ आ गया होगा कि आपके लिए कौन सा app best है वीडियो कैसी लगी उसे comment करके ज़रूर बताईएगा वीडियो को like and share कर दीजे और हाँ चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा Thank you